हेलो my YouTube family, कैसे हो? I hope guys आप मस्त होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टर्मक्स के कुछ बेसिक कमांड्स के बारे में। गाइज अगर आपको टर्मक्स नहीं पता तो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। गाइज उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के I card या फिर आपको चैनल में मिल जाएगा। बट फिर भी अगर मैं आपको थोड़ा बताऊं तो गाइज टर्मक्स एक ऐसा एमुलेटर होता है जिसके थ्रू आप जो भी सॉफ्टवेयर या फिर के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम लाइक जैसे आपको विंडोज़ हो गया या फिर लाइनक्स या फिर मैक आईओएस, अगर आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कराना है तो आप ईजिली करा सकते हो। यहाँ तक कि आप काली लाइनक्स को भी टर्मक्स के थ्रू ईजिली अपने फ़ोन में इंस्टॉल करा सकते हो। तो जो सिंपली टर्मक्स है हम उसका यूज हैकिंग के लिए लेंगे। गाइज अगर आपको एंड्रॉयड हैकिंग सीखनी है बट आपके पास ना आपको कोई लैपटॉप है और ना ही कोई आपके पास कोई कंप्यूटर है तो वो फ़ोन में ईजिली सीख सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप ईजिली सीख सकते हो टर्मक्स की हेल्प से। तो बस गाइज आज की इस वीडियो हम देखेंगे टर्मक्स के कुछ बेसिक कमांड्स के बारे में। गाइज अगर आप सीखना चाहते हो तो बस आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट देखना। तो गाइज चलते हैं अपने फ़ोन के डिस्प्ले की ओर।
तो गाइज आ चुके हैं अपने फ़ोन की डिस्प्ले पे और चलते अपने टर्मक्स एप्लीकेशन में। तो गाइज जैसे आप देख सकते हैं हमारा टर्मक्स एप्लीकेशन का कुछ ओवरव्यू है। जैसे सिंपली मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे लिखा welcome to Termux, यानी सिंपली हम टर्मक्स में आ चुके हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ आपको clear करा दूँ गाइस, जो हमारा टर्मक्स एप्लीकेशन है गाइस ये ओनली हमारा कमांड से चलता है। अगर आपको इसको यूज करना है तो आपको कमांड्स आनी चाहिए प्रॉपर। जी हाँ दोस्तों, एकदम प्रॉपर आपको कमांड आनी चाहिए। अगर आपकी कमांड ज़रा सी भी गलत हुई तो जो हम जो सिंपली आपका जो टास्क है फिर के लिए जो आप करना चाहते हो वो आप नहीं कर पाओगे अगर आपको कमांड्स नहीं आती है, फिर आपकी कमांड्स प्रॉपर नहीं है तो। तो गाइस जब हम बात करते हैं नंबर फर्स्ट पे आने वाली हमारी कमांड्स, तो गाइस उस कमांड्स का नाम है whoami. Guys जैसे कि आप नाम से ही आप देख सकते हैं, यानी who am आई का मतलब होता है मैं कौन हूँ। गाइज अगर आप एक कमांड डालोगे तो आप पता लगा सकते हो जो सिंपली टर्मक्स को यूज कर रहा है वो एक्चुअली में कौन सा यूजर है। तो जैसे मैंने टाइप किया whoami, तो गाइज आप देख सकते हैं यूजर का नाम आ गया, यानी you zero फिर ए थ्री फाइव सेवन ये हमारे यूजर है। ठीक है गाइज, अब हम बात करते हैं हमारा pwd. गाइज ये हमारा कमांड है, इसके थ्रू आप पता लगा सकते हो जो सिंपली आपकी करंट लोकेशन क्या है। यानी सिंपली फॉर एग्जांपल इसका मतलब होता है प्रेजेंट वर्क डायरेक्टरी, यानी जहाँ पे आप अभी काम कर रहे हो उस लोकेशन में, उस लोकेशन में मतलब क्या क्या चीज़ है, या फिर कह लीजिए उस लोकेशन में आप कहाँ पर हो। जैसे फॉर एग्जांपल pwd अगर आप कमांड लिखोगे टर्मक्स में तो आप पता कर पाओगे कि मैं एक्चुअली में कहाँ पर हूँ, किस लोकेशन में। तो जैसे मैंने क्लिक किया तो गाइस आप देख सकते हो आप डाटा के स्लैश में फिर कॉम फिर डॉट फिर टर्मक्स फिर फाइल्स एंड होम में अभी आप प्रेजेंट हो। जी हाँ दोस्तों, यानी pwd command से आप ये पता लगा सकते हो कि एक्चुअली में मेरी करंट लोकेशन कौन सी है, यानी करंट लोकेशन चेक करने के लिए हम pwd use करते हैं। ठीक है गाइस, अब हम बात करते हैं ls command. ls के थ्रू हम पता कर लगा सकते हैं जहाँ पर हम हैं उस जगह पे क्या क्या कंटेंट पड़ा है। तो I hope आपको इतना clear हो रहा होगा, तो इसको मैं clear कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा मैं टर्मक्स हाइफन सेटअप गाइस इस कमांड के थ्रू आप जो सिंपली हमारा टर्मक्स है, टर्मक्स को हम स्टोरेज की परमिशन देते, क्योंकि गाइस आपको पता हर एक एप्लीकेशन किसी न किसी परमिशन लेता। तो हमने लिखा termux hyphen setup hyphen storage. जैसे एंटर किया तो आप देख सकते हो थोड़ी देर में हमारे डिस्प्ले पे एक पॉपअप शो हो जाएगा। तो थोड़ा वेट करते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं पॉपअप हो गया। तो यहाँ पे लिखा allow Termux to access photos media and files on your device, तो इसको हम अलाउ कर देते हैं। तो गाइस हम देखेंगे ls करेंगे तो हमारे स्टोरेज नाम का हमारी एक डायरेक्टरी या फिर कह लीजिए फोल्डर आ गया जो कि शो हो गया। यानी आप ये पता लगा सकते हो जो हमारा टर्मक्स है उसको हमने परमिशन दे दी है स्टोरेज की। तो I hope आपको इतना clear हो रहा होगा। तो गाइस हम बात करते हैं नेक्स्ट कमांड यानी apt list. तो गाइज अगली कमांड है हमारी apt list. Guys इस कमांड के थ्रू आप पता लगा सकते हो जो आपका टर्मक्स है उस टर्मक्स में कौन कौन से टूल्स हैं। तो जैसे मैं टाइप किया apt list तो आप देख सकते हो, मैं थोड़ा आपको यहाँ जूम आउट कर दूँ आपके लिए। तो गाइज आप देख सकते हो हमारे टर्मक्स में इतने सारे टूल्स हैं जिनका हम यूज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो गाइज मैं यहाँ पर एक कोई टूल्स को कॉपी कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ क्यों कर रहा हूँ कॉपी, पहले मैं कॉपी कर लूँ फिर बता रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने कॉपी कर लिया। अब गाइज हम बात करते हैं नेक्स्ट कमांड की, यानी फॉर एग्जांपल आपको आपको तो मतलब पता चल गया टर्मक्स में इतने सारे कमांड्स हैं, बहुत सारे टूल्स हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए जो टूल्स है वो एक्चुअली किस लिए है, यानी किसकी, यानी उसका जो टूल्स बना वो किस पर्पस से बना है, यानी उसका क्या उद्देश्य बनने का। तो अगर हम अगर आपको एक पार्टिकुलर कोई टूल्स के बारे में जानना तो सिंपली आप क्या करना, सबसे पहले यहाँ पे मैं clear कर दूँ ताकि आपको ताकि आपको एकदम clear दिखे, ठीक है। आपको यहाँ पे लेना apt show, जिस भी टूल को शो करना उस टूल को यहाँ पे पेस्ट कर देना, फिर नाम लिख देना। गाइस मैंने इसीलिए टूल को कॉपी किया था ताकि मैं आपको समझा सकूँ। जैसे मैंने एंटर किया तो आप देख सकते हो आपको पता चल जाएगा टूल्स के बारे में कि इस टूल्स क्या है क्या नहीं है। तो आप इजीली इन सब के थ्रू गाइस डिस्क्रिप्शन में लिखा, आप डिस्क्रिप्शन में आप पढ़ पढ़ सकते हैं टूल्स के बारे में। तो I hope आपको clear हो रहा होगा। तो गाइस अब हम बात करते हैं अगर हमको कोई टूल्स इंस्टॉल करना अपने टर्मक्स में तो हम वो हम कैसे कर सकते हैं, सिंपली अपने टर्मक्स में ऐप को कैसे इंस्टॉल करें। तो वो टूल है apt install. जो टूल आपको इंस्टॉल करना है सिंपली आप उस टूल को पेस्ट कर देना। तो गाइस जी हमारा इंस्टॉल हो चुका टूल्स, ठीक है। आप इतने आसानी से आप कोई भी टूल्स को इंस्टॉल कर सकते हो। तो I hope आपको इतना clear हो रहा होगा। अगर नहीं हो रहा तो सिंपली आप वीडियो को एक बार एक बार फिर से प्ले कर लेना, ठीक है। ls किया। अब गाइस मैं आपको और कमांड्स के बारे में बताता हूँ।
तो गाइज जैसे फॉर एग्जांपल आपको कोई फोल्डर के अंदर जाना है या फिर कह लीजिए डायरेक्टरी के अंदर जाना है, तो आप क्या कर सकते हो, वो होता है cd यानी चेंज डायरेक्टरी। फॉर एग्जांपल अगर आपको स्टोरेज के अंदर जाना है तो आपने लिखा cd और यहाँ लिख दिया आपने स्टोरेज, यानी मेरे को स्टोरेज के अंदर जाना, तो मैं एंटर प्रेस कर दिए तो गाइज मैं स्टोरेज के अंदर आ चुका हूँ। तो करूँगा मैं ls। गाइज मैंने आपको बताया ls कमांड से क्या होता है, यानी जहाँ पर हम हैं उस जगह पे क्या क्या कंटेंट पड़ा है, तो सिंपली ls से हम देख सकते हैं। तो गाइज आपको इतनी सारी आपको चीज़ आपको देखने के लिए मिल रही। तो गाइज फॉर एग्जांपल आपको कोई फोल्डर या फिर कह लीजिए कोई डायरेक्टरी में जाना तो आप कैसे जा सकते हो, मैंने बताया था cd का है। अब मेरे को जैसे जाना है म्यूजिक में, तो मैंने cd म्यूजिक लिखा और हैट एंटर, मैं म्यूजिक में आ गया। अब मैं यहाँ देखूँगा म्यूजिक में क्या क्या है, तो म्यूजिक में आपको दो फाइल आपको देखने के लिए, फोल्डर देखने के लिए मिल रहा है। तो सपोज that अगर आपको जो फोल्डर दिख रहे हैं, अगर आपको भी कोई फोल्डर या फिर करिए डायरेक्टरी बनानी तो आप कैसे बना सकते हो। गाइस मैं आपको एक बात यहाँ पे clear करा दूँ, जो डायरेक्टरी और फोल्डर होती है दोनों एक ही चीज़ होता है। जी हाँ दोस्तों, फोल्डर को डायरेक्टरी कहते हैं और डायरेक्टरी को हम फोल्डर ही कहते हैं, दोनों को एक ही चीज़ कहते हैं। और हाँ गाइज अगर आपको वीडियो लेंथ ही लग रही है तो गाइज बिकॉज उसके लिए गाइज सॉरी, बिकॉज गाइज जो वीडियो है मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि अब आपको एकदम clear होता जाए। तो अब हम बनाएंगे एक फोल्डर या फिर कह लीजिए एक डायरेक्टरी, तो उसके लिए हम बनाएंगे mkdir। मैंने mkdir लिखा, आपको जिस नाम से बनाना उस नाम लिख दें। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर अपना नाम लिख दिया और हैट एंटर कर दिया, तो गाइज मेरा नाम का यहाँ पर एक फोल्डर बन चुका है। ls किया तो गाइज देख सकते हैं कि मेरे नाम का आपको डिस्प्ले पे एक फोल्डर दिख रहा। तो जैसे अगर अपने नाम वाले फोल्डर के अंदर जाऊँ तो गाइज मैं देख सकते हूँ मैं उसके अंदर आ चुका हूँ। ls किया, यहाँ पे कुछ कंटेंट नहीं है, अगर होता तो आपको दिख जाता है। तो अगर आपको किसी भी मतलब फोल्डर से बैक आना है तो आपको लेना C D space double dot और हैट एंटर, आप एक परसेंट बैक आ जाओगे। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप देख सकते हो आप बैक आ गए। अब गाइज मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे समझाऊँ, फॉर एग्जांपल आपने ये तो फोल्डर बनाया, अगर आपको एक कोई फाइल बनानी है फिर आप क्या करोगे, तो गाइज मैं आपको फाइल के लिए बना बता रहा हूँ। तो गाइज जैसे आपको यहाँ पे एक फाइल बनानी है तो आप यहाँ पे लिखना touch और फाइल का नाम, जैसे मैंने लिखा touch, फिर लिखा मैंने सूरज और डॉट टी एक्स टी, मैंने एक्सटेंशन दे दिया। आपको पता हर एक फाइल में कोई ना कोई एक्सटेंशन होता है तो आपको एक्सटेंशन देना पड़ेगा। हैट एंटर, तो गाइज हमारी एक फाइल बन के तैयार हो गई, यानी सूरज डॉट टी एक्स टी नाम की एक फाइल बन गई। तो आई होप गाइज आपको इतना clear हो रहा होगा। तो गाइज अगर आपको देखना है कि मतलब फाइल के अंदर क्या है, क्यों गाइज अगर आपको फोल्डर को देखना है तो आपको पता है आप cd के थ्रू आप उसके अंदर जा सकते हो, बट अगर आप यहाँ पे cd लिखोगे और और सिंपली फाइल का नाम लिखोगे तो आपकी कमांड नहीं चलेगी। जैसे आप देख सकते हो आपकी कमांड नहीं चली। तो गाइज अगर आपको फाइल के अंदर जाना है यानी देखना फाइल के अंदर क्या है, तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे cat। cat के थ्रू आप पता लगा सकते हो जो आपकी सिंपली फाइल है उसके अंदर क्या है। मैं लिखा cat लिख दिया और एंटर प्रेस कर दिया, यानी cat लिखा फाइल का नाम एंटर। तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ कंटेंट नहीं है। गाइज अगर फाइल के अंदर कुछ कंटेंट होता है तो हमको डिस्प्ले पे शो हो जाता है। तो I hope guys जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको एकदम clear हो रहा होगा। तो सपोज that आप गाइज आपके मन में एक सवाल होगा क्या मतलब फाइल के अंदर कंटेंट कैसे लिखें, it's clear. तो गाइज टेंशन मत करो, मैं आपको बताता हूँ। तो उसके लिए एक एडिटर आता है nano, मैंने nano लिखा और जो सिंपली हमारा फाइल है उस फाइल का मैंने नाम लिख दिया और हिट एंटर। तो गाइज हमारा एडिटर ओपन हो चुका है। यानी सिंपली अगर मैं यहाँ पे लिखूँ हेलो my YouTube, कुछ भी जो आपको लिखना है, एक सेकेंड उसी में लिख गया हेलो माय यूट्यूब, जैसे आपने लिख दिया। अब सपोज that जो आपने लिख दिया, चलो ठीक है, अब मेरे को इसको सेव करना है तो मैं क्या करूं, तो उसके लिए आपको कंट्रोल दबाना और आपको साथ में आपको एक्स प्रेस कर देना, ठीक है। तो आप देख सकते हो वो आपको ऊपर लिख गया सेव। अगर आप इसको करना चाहते हो तो आप वाई टाइप करो, तो मैं इसको सेव कर दिया और then enter press. तो गाइस जी हमारा सेव हो चुका। तो गाइस अगर आपको नहीं समझ में आया तो सिंपल आपको nano लिखना, फिर अपने फाइल का नाम, फिर उसको जो लिखना उसको टाइप कर देना, उसके बाद आपको कंट्रोल लिखना। तो जैसे आप देख सकते हो गाइस हमारा कंट्रोल का बटन है, कंट्रोल प्रेस करना और साथ में आपको एक्स प्रेस कर देना, एंटर प्रेस कर then उसके बाद आपको वाई टाइप करना, फिर एंटर करोगे तो आप बाहर हो जाएगा सेव होने के बाद। तो गाइस अगर मैं आप कंटेंट देखना चाहता हूँ यानी क्या है मेरे उस फाइल में, तो सिंपली मैं इसको cat किया, हिट एंटर, तो आप देख सकते हो हेलो माई यूट्यूब। तो गाइज I hope आपको इतना clear हो रहा होगा। तो गाइज मैं यहाँ से थोड़ा बैक होता हूँ। तो गाइज आप देख जैसे देख सकते हो, एक सेकेंड, मैंने ls किया, फिर से वहीं चलते हैं, म्यूज़िक के अंदर गए हम। आपको एक चीज़ और दिखाना चाहता हूँ because इसलिए मैं अंदर जा रहा हूँ, ठीक है। तो वही सपोज that जो आपका फोल्डर है, अगर आपको कोई फोल्डर आपको डिलीट करना तो कैसे करोगे, है ना कन्फ्यूज़न। तो बस गाइज मैं आपके लिए बताऊँ, आपको लिखना आर एम यानी रिमूव मेक, सिंपली कह रिमूव डायरेक्टरी या फिर कह लीजिए रिमूव डायरेक्टरी, कुछ भी कह लीजिए। आर एम लिखा, सिंपली आपने उसका नाम लिख दिया और हिट एंटर। आप देख सकते हो गाइज जो सिंपली हमारा जो फोल्डर है वो डिलीट नहीं हो रहा है। जैसे आपको अभी नहीं समझ में आया तो गाइज मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। जैसे मैंने लिखा cd और सूरज हिट एंटर, मैं इसको ls करूँगा तो देख सकते हैं आपको यहाँ पर कुछ नहीं। तो गाइस जब हमने अपना फोल्डर डिलीट किया तो एक्चुअली में वो डिलीट क्यों नहीं हुआ तो आपको बता रहा हूँ। तो गाइस अगर आपको कोई फोल्डर डिलीट करना है, एक सेकेंड थोड़ा कमांड गलत हो गई, यहाँ पहले स्पेस मार दूँ, हिट एंटर।
ls। तो गाइज अगर आपको कोई अपना फोल्डर डिलीट करना तो आपको फुल कमांड देनी पड़ेगी, यानी आर एम दिया, फिर आपने हाइफन आर एफ, यानी फोर्सफुली आपको बिल्कुल इसको पूरा डिलीट ही करना, कुछ भी हो जाए, हिट एंटर, तो हमारा सूरज नाम का फोल्डर डिलीट हो गया। तो I hope guys आपको एकदम clear हो रहा होगा, आपको सूरज नाम का आपका फोल्डर नहीं दिख रहा होगा, ओनली आपको टेक्स्ट फाइल ही देखने के लिए मिल रही है। अगर आपको उस टेक्स्ट फाइल को भी डिलीट करनी है तो कोई बात नहीं गाइज, उसको भी आप कर सकते ईजिली। सिंपली आप टेक्स्ट फाइल का नाम लिख दो, कॉपी हिट एंटर, तो हमारी टेक्स्ट फाइल भी डिलीट हो चुकी है। तो गाइज I hope आपको इतना समझ में आया होगा। गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करना, और हाँ गाइज मैं अभी आपको एक कमांड्स के बारे में और बताऊंगा, तो बस गाइज वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। वीडियो ऑलरेडी 12 मिनट की बन चुकी है। तो गाइज देखो अब हमारा apt update, for example अगर आपको टर्मक्स को अपडेट करना है तो आप कैसे कर पाओगे, तो apt update hit enter, जो हमारा टर्मक्स है वो सिंपली अपडेट होना स्टार्ट हो गया। तो गाइज आपको पता है हम कोई भी चीज़ अपडेट क्यों करते हैं, अपडेट करने से जो हमारा मिसिंग पैकेज होता है वो सिंपली हमारा अपडेट हो जाता है। और हाँ गाइज यहाँ पे आपको दो चीज़ देखने के लिए मिलेगी, एक अपडेट, दूसरा होता है अपग्रेड। तो अब हम करेंगे apt upgrade hit enter, तो ये कह रहा है do you want to continue the update, यानी सिंपली अगर जो आपका अपग्रेड है आप इसको करना चाहते हैं, हमको एस किया then enter, तो सिंपली जो हमारा टर्मक्स है हमारा अपग्रेड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस अगर आपको नहीं पता अपडेट और अपग्रेड में क्या डिफरेंस होता है तो मैं आपको बता दूं। फॉर एग्जांपल जैसे सपोज that आपने अपने फ़ोन का प्ले स्टोर अपडेट किया तो क्या होगा, जो सिंपली आपका प्ले स्टोर है खाली वो अब प्ले स्टोर ही अपडेट होगा। लेकिन अगर आप प्ले स्टोर के थ्रू पूरे फ़ोन के जो सिंपली एप्लीकेशन अगर आप सबको अपडेट करोगे तो वो हमारा अपग्रेड होगा। अगर आपको अभी नहीं समझ में आता, अगर मैं आपको सिंपल वर्ड में बताऊँ, अगर कोई चीज़ अगर आप सिंपली कोई एक चीज़ को अपडेट करते हैं तो वो सिंपली हमारा अपडेट कहलाता है। लेकिन अगर हर चीज़ पूरी जो सिंपली हमारे फ़ोन में पड़ा अगर आप उसको करते तो वो सिंपली हमारे अपग्रेड कहलाती है, ठीक है। तो गाइस अगर आपकी प्रोसेस बीच बीच में रुक जाए तो आप एंटर प्रेस करते रहना, तो आपकी प्रोसेस कंटिन्यू में रहेगी। तो मैंने फिर एंटर प्रेस कर दिया, तो गाइस जी हमारा टर्मक्स अपडेट एंड अपग्रेड हो चुका। तो मैं सिंपली यहाँ से इसको कर देता हूँ clear, मैंने ls किया clear. तो गाइस जब आप cd डॉट सिंपली आप जब, जब गाइस cd आप टैप करोगे कमांड्स को तो आप पूरा बैक हो जाओगे। जहाँ पहले आप कहाँ थे, पहले आप थे स्टोरेज में, फिर उसके बाद म्यूजिक में। अगर आप cd प्रेस कर दोगे कमांड्स को तो आप एकदम से फुल बैक हो जाओगे। अगर आपको देखना हो तो आप देख सकते हो आप एकदम फुल बैक हो चुकी हो। तो गाइज I hope जो मैंने आपको कमांड्स बताए वो कमांड्स आपको पता चल गई होगी। और गाइज अगर आपको नहीं पता कि मैंने आपको कमांड्स क्यों बताई हैं, तो गाइज जब हम आगे हैकिंग के टूल्स इंस्टॉल करेंगे अपने टर्मक्स में तो आपको पता होना चाहिए कोई भी टूल्स को हम कैसे अपडेट करते हैं, कि उसको, उसको कैसे इंस्टॉल करते हैं, टूल्स को, टूल्स को, टूल्स को सिंपली कैसे चलाते हैं, मतलब क्या करते हैं टर्मक्स के थ्रू। जो मैं जो मैं सिंपली आपको टूल्स को एग्जीक्यूट करूंगा ताकि आपको कंफ्यूज ना रहे और जो सिंपली मैं आपको टूल्स बताऊंगा वो आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइज अगले वीडियो में हम मैं आपको वो सब चीज़ भी सिखाऊंगा। तो बस गाइज ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब करो। तो गाइज मिलेंगे अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव यू टू ऑल।